सोलर पैनल जो है वो इंस्टॉल कैसे होता है सरकार की तरफ से सोलर पैनल लगवाने पर क्या कुछ लाब दिये जा रहे हैं और क्या सोलर पैनल लगवाने के लिए भी लून लिया जा सकता है इन तमाम बातों पर आज बात करेंगे नमस्कार बहुत बस्वागई था आपका उके क्रेजिट में और दोस्तों इन दिनों हम देख रहे हैं कि भारत सरकार सोलर पैनल लगा सकते हैं कहीं भी इंस्टॉल कर सकते हैं लेकिन सबसे important बात ये है कि आखिर solar panel लगाने से आपको भी फाइदा मिलता है या नहीं और solar panel जो है वो install कैसे होता है सरकार की तरफ से solar panel लगवाने पर क्या कुछ लाब दिये जा रहे हैं और क्या solar panel लगवाने के लिए भी loan लिया जा सकता है इन तमाम बातों पर आज बात करेंगे और साथी साथ आपको बताएंगे कि solar panel के जरीए यानि फिर solar energy के जरीए क्या कुछ लाब आपको मिल सकते हैं तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं solar panel लगवाने पर मिलने वाली subsidy की यदि सरकारी subsidy प्राप करने के बाद कोई भी व्यक्ति एक किलो वाट का solar plant अपने घर पर या कहीं पर भी इंस्टॉल कराता है तो उसे कुल मिलाकर subsidy के अंतरगत साथ हजार रुपे से लेकर सब्तर हजार रुपे तक खर्च करना होगा लेकिन यदि कोई भी व्यक्ति बिना सरकारी subsidy के solar panel को इंस्टॉल करवाता है तो उसे कुल एक लाक रुपे तक खर्च करना होगा और ये खर्चा राज्यों के हिसाब से अलग लग भी हो सकता है इसके अलावा भी कई राज्यों को सरकार इससे जादा भी subsidy देने पर विचार कर रही है ताहं कि जादा से जादा लोग solar panel को इंस्टॉल करें और बिजली की आपूर्ती खुद बखुद ही कर सकें अब आप सोच रहे होंगे कि ठीक है विचली क्या पूर्ती तो खुद बखुद कर सकेंगे लेकिन solar panel आखिर इंस्टॉल करवाएं कैसे तो सुनिया इसे इंस्टॉल करवाने के लिए सबसे पहले आपको अपने स्टेट में राजे में मौझूद Renewable Energy Development Authority से संपर्ख करना है देश के प्रताइक स्टेट के प्रमुक शेहरों में Solar Department का कारयाले बनाया जा चुका है आप चाहें तो बड़ी ही आसानी से अपने शेहर के प्राइवेट डीलर के पाफ जाकर सोलर पैनल इंस्टॉल करवा सकते हैं किसी भी स्टेट या सिटी में मौझूद Solar Panel Authority से भी आप सोलर पैनल को स्थापित करने के लिए बात कर सकते हैं और उसके बाद लोन आदि के बारे में बात की जा सकती है सबसीडी के अंतरगर्थ पैनल इंस्टॉल करवाने के लिए आपको अथारिटी के पास ही सबसीडी का फॉर्म मिलेगा जिसके अंतरगर्थ आप सबसीडी में सोलर पैनल अपने मंचाहे जगा पर इंस्टॉल करवा सकते हैं तो चलिए, सोलर पैनल भी आपने इंस्टॉल करवा दिया, ये जानकारी भी आपको हमने दे दी, लेकिन आप बात करते हैं कि आखिर कितने वाट तक का सोलर पैनल आप इंस्टॉल करवा सकते हैं लगग 500 वाट के सोलर पैनल को सरकार के तरफ से कोई भी व्यक्ति बड़ी ही आसानी से अपनी सरूरत के अनुसार लगा सकता है और ये सरकार परियावरन सरक्षन के अंतर लोगों को प्रधान कर रही है और हाँ, प्रदेग 500 वाट के सोलर पैनल पर आपको लगग 50,000 रुपए तक खर्च करना होगा खास बात यह है कि सोलर पैनल लगवाने पर आपको बिजली के जो लंबे चोड़े बिल आते थे उनसे चुटकारा मिल जाएगा और हाँ, इसकी मेंटेनस भी कुछ खास नहीं है सिर्फ आपको 10 सालों में एक बार अपनी बैटरी को 20,000 रुपए में रिप्लेस करवाना होगा इसके अलावा सोलर पैनल इतना सूटेबल होता है कि यह कहीं पर भी आसानी से चाकर इंस्टॉल किया जा सकता है और इसमें कोई भी खर्चा नहीं आता गर्मी का समय है, सवाल यह आ रहा है कि वहीं ठीक है, सोलर पैनल लगवा लिया इतने वाट का भी लगवा लिया लेकिन एसी, एसी तो हमें ठंडी हवा दे रहा है, उसके बिना तो सोया नहीं जाता तो एसी चलेगा या नहीं, तो वो भी सुन लीजिए आपको बता दें कि एक किलो वाट का सोलर पैनल आपके घर में बिजली की आपूरती बड़ी ही आसानी से कर देता है और इतना ही नहीं एक एसी एक किलो वाट के सोलर पैनल पर आसानी से चल सकता है लेकिन अगर आप 2 kWh का solar panel अपने घर पर लगवाते हैं तो आप 2 AC और 3 kWh का solar panel लगवाते हैं तो 3 AC आराम से चल सकते हैं अब आप ही सोच रहे होंगे कि यह तो बहुत आसान काम है कि बिजली का बिल एक major खर्चा होता है अगर आप एक घर की बात करें तो major खर्चा होता है बिजली के बिल का तो बिजली का बिल अगर नहीं आना है तो भई चलिए solar panel ही लगवा लेते हैं तो आपको ये भी बता दे भारत सरकार और वित्मंत्राले ने सोलर पैनल इंस्टॉल करवाने के लिए बैंकों को जरूरत मन्द व्यक्तियों को लोन देने की अनुमती दे रखी है इसलिए आप को होम लोन मिलने में कोई भी परिशानी नहीं होगी सरकार चाहती है कि सोलर एनरजी के जरूर ये लोग अपने बिजली की आप मूर्ती को पूरा करें इसी वज़ा से अब सोलर पैनल पर भी आविश्यक सबसीडी लोगों को दी जा रही है तो देखा आपने आप बड़ी ही आसानी से सोलर पैनल अपने घर में इंस्टॉल करवा सकते हैं बिजली के मोटे मोटे बिलों से चुटकार आपा सकते हैं आपको ये वीडियो कैसा लगा आपको इंफोमेशन कैसी लगी जरूर लिखेगा कमेंट बॉक्स में और हाँ किस तरह के वीडियो आप आगे देखना चाहेंगे वो भी जरूर लिखेगा वीडियो के सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और हाँ बेल आइकॉन का बटन जरूर दबाईएगा ताकि आपको अपटेट्स मिल सकें नमस्का ओकी क्रेडिट बिजनेस ओके है